नमस्कार, GSTV विशेष अंदर की बात के साथ मैं हूं कृष्णा। मोदी सरनेम मानहानि केस में कांग्रेस नेता राहुल गांधी को दो साल की सजा के खिलाफ गुजरात हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। राहुल गांधी की तरफ एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी पेश हुए और दलीलें रखी। दलीलों के बीच कहां याद आए नवजोत सिंह सिद्धू, देखते हैं स्पेशल रिपोर्ट अंदर की बात में।
मोदी सरनेम मानहानि केस में कांग्रेस नेता राहुल गांधी की अपील पर सुनवाई हुई, जिसके बाद अब मंगलवार को हाईकोर्ट में अगली सुनवाई होगी। राहुल गांधी की अपील पर वरिष्ठ वकील अभिषेक मनु सिंघवी जस्टिस हेमंत एम प्राच्छक की कोर्ट में दलीलें रख रहे हैं। कोर्ट में राहुल गांधी का पक्ष रखते हुए सिंघवी ने सजा पर रोक की मांग की है। सिंघवी ने कहा कि जब नवजोत सिंह सिद्धू को सजा पर स्टे मिल सकती है तो राहुल गांधी को क्यों नहीं। अभिषेक मनु सिंघवी ने नवजोत सिद्धू के केस का हवाला दिया और कहा कि 302 और 307 के तहत नवजोत सिंह सिद्धू को भी कन्विक्शन पर स्टे मिला था। करीब डेढ़ घंटे लंबी दलीलों के दौरान सिंघवी ने सूरत कोर्ट द्वारा दी गई सजा पर सवाल खड़े किए। सिंघवी ने कई मामलों के रेफरेंस भी पेश किए। सूरत कोर्ट के फैसले को कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने पहले सेशंस कोर्ट में चुनौती दी थी, लेकिन सूरत की सेशंस कोर्ट ने सीजेएम कोर्ट के फैसले को बरकरार रखते हुए राहुल गांधी की अर्जी खारिज कर दी थी। कांग्रेस नेता अब मोदी सरनेम केस में सुनाई गई दो साल की सजा के खिलाफ गुजरात हाईकोर्ट में अपील दाखिल की है। कांग्रेस नेता की अपील पहले जस्टिस गीता गोपी की कोर्ट में सुनवाई के लिए गई थी, लेकिन जस्टिस गीता गोपी ने नॉट बिफोर मी कहकर खुद को सुनवाई से अलग कर लिया था। उसके बाद इस राहुल गांधी की अपील पर सुनवाई के लिए दूसरी सिंगल बेंच तय की गई थी। उसके बाद यह मामला जस्टिस हेमंत एम प्राच्छक की कोर्ट में सूचीबद्ध हुआ था।
कर्नाटका में 10 मई को होने जा रहे विधानसभा चुनाव में अब ज्यादा समय नहीं बचा। ऐसे में पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक चुनावी सभा में एक वादा किया। इतना ही नहीं, उन्होंने भारत की जीन्स की राजधानी बनाने की भी बात कही। साथ ही प्रधानमंत्री मोदी पर आरोप लगाया। क्या है आरोप, क्या है राहुल गांधी का चुनावी वादा, देखते हैं कर्नाटक रिपोर्ट अंदर की बात में।
कर्नाटक में 10 मई को होने जा रहे विधानसभा चुनाव में अब ज्यादा समय नहीं बचा है। ऐसे में पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने एक चुनावी सभा में एक वादा किया है। कांग्रेस नेता ने कहा कि मैंने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान बल्लारी में कुछ जींस निर्माण इकाइयों का दौरा किया जो शहर से होकर गुजरती है। मैंने उन इकाइयों में काम करने वाली महिलाओं की दुर्दशा देखी। मैं आपसे वादा करना चाहता हूं कि हम बल्लारी को भारत की जीन्स राजधानी बनाएंगे। यह किसी सरकार का नहीं बल्कि मेरा वादा है। हम एक जीन्स मैन्युफैक्चरिंग पार्क स्थापित करेंगे। मैं वह दिन देखना चाहता हूं जब हम दुनिया भर के युवाओं द्वारा पहनी जाने वाली सभी जीन्स पर मेड इन बल्लारी और मेड इन कर्नाटक टैग देखेंगे। मैं कर्नाटक के मुख्यमंत्री से कहूंगा और यह काम करवाऊंगा, यह मेरा वादा है। राहुल ने पीएम नरेंद्र मोदी पर भी तंज कसते हुए कहा कि वह जहां भी जाते हैं झूठे वादे करते हैं। राहुल ने कहा कि पीएम ने वादा किया था कि वह आपके खाते में 15 लाख रुपए डालेंगे और काले धन के खतरे को समाप्त करेंगे, लेकिन ऐसा अभी तक नहीं हो पाया।
Bureau report, GSTV.